हमारे यूट्यूब चानल में आप सभी का स्वागत है फ्रीडम फ्रम हॉस्पिटल डॉक्टर धर्बेश की एक नायाब देन है जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बिमारी से निजात पाले अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर धर्बेश के बताए नुस्कों से लाब उठाना चाहते हैं स्वस्थ और सेहत मंद रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और हाँ हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाए दोस्तों मैं डॉक्टर धर्बेश आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल फ्रीडम फ्रम हस्पिडाल दोस्तों आज एक ऐसी वीडियो आप तक लाया हूँ जो टाइम टेस्टेड है इसमें लगभग हमने कई दिन समय लगाया है रेजल्ट को परक्षने के लिए अगर आपको विटामिन D3 की कमी है विटामिन B12 की कमी है जोडों में हमेशा दर्द रहती है मान स्पेशी में दर्द रहती है हमेशा दर्द सा परेशान हो तो ये आपको जरूर ट्राइ करनी चाहिए करना क्या है रात में जो मूटी चावल होती है जो उरी सा बिहार हो गoking है मैं खाते हैं लोग उसे कम से कम आपको एक पाव लेनी है आप ब्राउन राईस का इस्तिमाल भी कर सकते हूँ सबसे अच्छा है ब्राउन राईस का भी इस्तिमाल करें और होता है जो हम फिक देते हैं उसको फिकना नहीं उस पानी को आपको राज भर रखनी अगले दिन उस पानी को आपको उबालनी है कि जब उबालोंगे थोड़ा उसमें और पानी मिला लेना उबलते हुए पानी में आपको कम से कम 3-4 कली लसन को कूट के डालना है फिर जब अच्छे से उबल जाए दोस्तों आप छन्नी से इसको छान लीजे हर रोज सुभा खाली पेट कम से कम एक ग्लास दोस्तों आपको पिना है परिवार में अगर आप तीन-चार लोग हो तो बच्चों को आप छोटे-छोटे कॉप में के कफ दे सकत कि अध्ये हो और जो बड़े हो आप एक-एक ग्लस जरूर पिना चाहिए लसन जो है दोस्तों इसमें अंटिबाइटिक अंटिसेप्टिक अंटी इंफ्लेमेटरी गोन दोस्तों पाया जाता है और पेन किलर भी है दोस्तों ये धर्द दूर करता है आपका लसन और जो रात में आप चावल का जो पानी है, जो आप सुभा इस्तेमाल कर रहे हो, इसको नियमित रुप से अगर आप इस्तेमाल करते हो, तो आपका भीटामीन B कंप्लेक्स बढ़ेगा, याने भीटामीन B 12 कास करके आपके सरीर में बढ़ेगा, दोनों का कम्बिनेशन, दोस्तों आपका B3 की कमी भी पूरी करेगा, B12 का भी जो कमी है, उसको पूरी करेगा, उसके साथ साथ, उर्जा देगा, उर्जा का बहुत बड़ा सुरूत है, सरीर आपका बहतर काम करेगा, मान स्पेसे आपका बहतर कारिय क्या मूंगे, दोस्तों इसको आप ट्राइ करो, और इसका जो ल प्राइवक दोस्तों हो। सोंट का प्रयोग दोस्तों कर सकते हो सोंट एक टुकड़ाप लेके कुट के डाल के भी उबाल के फिर छान के आप पी सकते हो मगर लसन का प्रयोग अगर करोगे तो सबसे ज़्यादा बेनिफीट दोस्तों मिलेगा जोड़ों का दज विलकुल खतम हो जाएगा ट्राइ के रिए रेजल्ड अगर आता है कमेट बक्स में जरूर डालें ऐसे हजारों टिप्स दोस्तों मेरे किताब माई हेल्थ इन माई हैंड में है यह है दोस्तों हिंदी ओनलाइन अमेजन पे अवेलेबल धाई एजर से ज़्यादा टिप्स और आकिप्रेशर का पूरी नौलेज है घर में रखो हेल्थ इक्ष्णरी के तरह यूज करो हस्पताल दौडना नहीं पड़ेगा दवाई से दोस्ताब बच जाओगे उसके साथ साथ यह है दोस्तों अंग्रेजी किताब जो लोग हिंदी नहीं पड़ पाते हो 600 पेज के अंग्रेजी किताब है इससे आप अपना फाइदा उठाईए कलरफुल फोटो अच्छा इंटरनाशनल बुक आपके घर तक ऑनलाइन अमेजन पे पहुंच जाती है उमीद करता हूँ ऐस सब चीज का दोस्तों लाव उठाओ गे आकी प्रेशर दोस्तों रोजाना करो मैं हमेंटा कहता हूँ कि रोजाना अपना अकी प्रेशर अगर करते रहोगे तो इसका लाव आपको होता रहेगा आज एक टीप्स आपको देता हूँ occupation का दोस्तों वो है गर्दंदद और कमर्दद अगर रोजाना रहता है तो आप अपना यहां से लेकर यहां तक यहां इस तरीके से यहां हमारा आनस रहता है पॉइंट नमबर दस यह होता है पॉइंट नमबर नौ यहां एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नौ दस ऐसे प यहां पॉइंट दबाओगे तो यह दर्द आपका दोस्तों चला जाएगा एक दो तीन चार पांच अगर बीच के पीट में दर्द रहता है यहां से अपका ठीक हो जाएगा मगर आपको पूरा स्पाइन देना है यह आपका सर्भाइकल एरिया है इस तरीके से बुद दस दगईन के हैं देना है 5 बार रिपीट करेणिया यहां 5, x 5 या ने 50 बार यहां 50 बार यहां टोटाल 100 दिन में कम से कम 4 बार अगर आप करोगे आपका स्पाइन ठीक रहएगा गर्दन हात अच्छा रहेगा पेर की नसें भी ठीक रहेंगे सियाटी का नर्व की जो पेन है वो भी दोस्तों चला जाएगा याने सरभाइकल और कमर देदो गेरा दोस्तों ठीक रहेगा थेंक यू बेरी मच जय हिंजय भार